We want to be discussing a current balance. Current balance क्या है? Current balance is used to measure the magnetic field strength of a magnet. Used to measure the magnetic field strength of a magnet या सोलेनॉइड, व्हाटएवर यू वांट। आप किसी भी चीज की कोई भी मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ आपको मेजर करनी हो, आप इस तरीके से इस मेथड के थ्रू कर सकते हो। दूसरी चीज हॉल प्रोब है, हॉल प्रोब हम बाद में पढ़ेंगे, आ, लेकिन जरा मैं जो हूँ वो इसका अच्छा से एक डायग्राम उठा लेता हूँ। The thing can be different in its construction, जरूरी नहीं है हमेशा ऐसी ही कंस्ट्रक्शन आए, चीज कंस्ट्रक्शन के लिहाज से डिफरेंट हो सकती है, लेकिन underlying concept, underlying principle is the same. और cie के क्वेश्चन में भी आप देखोगे कभी हमेशा Current Balance एक ही तरह का नहीं आता, डिफरेंट डिफरेंट Current Balances आते हैं। कहानी क्या है, सोच से दिमाग से काम लेना है, ठीक है। अच्छा अब इसमें देखो हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि ये आपका परमानेंट मैग्नेट, this is a U shaped permanent magnet, जैसे हॉर्स शू मैग्नेट आप लोगों ने देखा, this is a permanent magnet, ठीक है। ये आपका परमानेंट मैग्नेट है, परमानेंट मैग्नेट। अच्छा जी, जब ये एक परमानेंट मैग्नेट है, हमने क्या किया, हमने जो है वो उसको सस्पेंड कर दिया है। ये नीचे देख रहे होगे ये क्या है, ये एक इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस है। इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस किस काम के लिए इस्तेमाल होता है? It is used to measure the mass, ये मास मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। मास, मास बैलेंस ले लो या वेट का बैलेंस ले लो, वेट का होना चाहिए तो ज्यादा प्रॉपर होता है, लेकिन हमने इधर मास बैलेंस लगाया हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस लगाया हुआ है, ठीक है। दिस इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस, ये मास मेजर कर रहा है, ठीक है जी। अच्छा, ये जो मैग्नेट है ये इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस पे नहीं पड़ा हुआ, इसको हमने सस्पेंड किया हुआ है, ठीक है। सस्पेंड कैसे किया हुआ है, इसके अंदर से ये एक, अ, प्लास्टिक का रोल, अ, डाल के इधर से ये बेसिकली मैग्नेट हवा में है, ये इस पे रखा हुआ नहीं, ठीक है। तो this is a suspended permanent magnet, this is a suspended permanent magnet. जरूरी नहीं हमेशा सस्पेंडेड हो, ठीक है, क्वेश्चन को देख के आप लोगों ने कहा। अच्छा, फिर हमने क्या किया है, हमने ये किया है कि यह हमने, अ, एक करंट जो है वो हम एक, अ, कंडक्टर में से गुजार रहे हैं, and you have a rheostat over here, ठीक है, एक रियोस्टैट है यहाँ पे, एक वेरिएबल रेजिस्टर जिसकी रेजिस्टेंस आप वेरी कर सकते हो, ठीक है। So this is a rheostat, variable resistor जो भी आपको याद हो वो है। और आपको क्या चाहिए, आपको लाजिमन एक एमीटर जरूर चाहिए, you need an ammeter. अच्छा, नाउ क्या समझना है आपने इसमें, यह समझो कि, अ, ये जो ये चीज है, ठीक है, ये जो वायर है ये पड़ा हुआ है आपके इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस पे, ठीक है। This is, this is not suspended, this is a conductor, this is a conductor, जो बेसिकली आपने क्या करा है, आपने इसको इसकी फील्ड में रखा है। This is a current carrying conductor, इसको आपने इसकी फील्ड में रखा है। अच्छा, और ये जो लेंथ एल है, जितना ये आ, रखा हुआ है इन द मैग्नेटिक फील्ड, ये लेंथ एल है, ठीक है। This is kept a magnet in this length L, ठीक है जी। ऑब्वियसली आपको पता है, हम फॉर एग्जांपल कहते हैं ये इस पे जो है वो नॉर्थ ये है, साउथ ये है, ठीक है जी, और करंट जो है वो पॉजिटिव टू नेगेटिव जाता है, सही है। So the current is going from positive to negative, तो इस तार में से करंट जो है वो यूं जा रहा है, सही है। अच्छा, now this is very important. हो क्या रहा है, मैग्नेट सस्पेंडेड है, जो करंट कैरिंग कंडक्टर है वो आपने जो है वो इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस पे रखा हुआ है, यानी जो ये वेट आ रहा है ये करंट कैरिंग कंडक्टर का आ रहा है, बाकी उसके साथ सपोर्ट चीजें लगाई हुई है जिसका मास पहले से आपको पता होगा, जो आपने अलग से मेजर किया हुआ है, ठीक है। अच्छा, now using Newton's third law, देखो शुरू में जब तुमने कोई करंट ऑन नहीं किया हुआ, जब हमने जो है वो जीरो एम्पेयर्स है इधर, जब कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है, when you have no current, तो क्या होगा, तो ये होगा कि there will be no current flowing. जब कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है तो इस पे कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रही होगी, ठीक है। तो जो ये मास आ रहा है वो वही मास है, ठीक है, इट्स द सेम थिंग, जो मास आ रहा है वो इसी का मास आ रहा है। अच्छा, लेकिन कहानी जब चेंज होगी जब आप इसके अंदर से करंट गुजारना शुरू करोगे। So you start passing a current through this wire, ठीक है। अब जो अब आप करंट जो पास कर रहे हो, देखो current is towards the right, तो करंट मैंने राइट तरफ ले ली। आपकी जो नॉर्थ टू साउथ है ये, ठीक है, नॉर्थ टू साउथ है, यानी जो आपकी फील्ड है वो इनटू द पेज है, ठीक है, it's going like this, field is like this, north to south into the page, ठीक है। तो आपको ये नजर आ रहा है कि आपके जो कर, करंट कैरिंग कंडक्टर है उस पे फोर्स एफ ऊपर की तरफ एक्ट करिए, ठीक है, there will be a force F acting upwards, ठीक है। This is not, I am not showing you a derivation, मैं सिर्फ आपको प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट, आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये काम किस तरह से किया कर रहा है, ठीक है। अच्छा, नाउ अब आप ये देख रहे हो नॉर्थ टू साउथ के बीच हमने कंडक्टर डाला, उसमें हमने करंट भेजा, तो उस पर एक फोर्स एक्ट करेगी अपवर्ड्स, सही है जी। अच्छा, जब ये एक फोर्स एक्ट करेगी अपवर्ड्स तो ये रीडिंग आपको कम नजर आना शुरू, maybe it becomes two three point three eight, थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, मैं आप लोगों की कन्वीनियंस के लिए this is basically showing you your net force. Net force किस लिहाज से? नेट फोर्स ये इस लिहाज से दिखा रहा है कि आप इस बात को समझो कि obviously the weight is acting downwards, weight downwards act कर रहा है, वो ये करंट बैलेंस रजिस्टर कर रहा था, करंट बैलेंस कह रहा हूं, इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस रजिस्टर कर रहा था। जब आपने करंट खोला और ये फोर्स एक्ट करना शुरू हो गई है तो क्या होगा, तो ये होगा कि ये जो रीडिंग होगी, अब नेट फोर्स क्या हो जाएगी, नेट फोर्स हो जाएगी weight minus the magnetic force, weight minus magnetic force, तो the reading over here will decrease, ठीक है जी। अच्छा, अब आपको बहुत अच्छी बात जो है वो यहाँ पे समझ में आई कि आपकी रीडिंग जो है वो डिक्रीज करेगी। आपकी नेट फोर्स क्या है, the net force in this case will be ये जो आपकी फोर्स, जो आपकी वेट है minus the force due to the magnet, so it will be the weight minus the force due to the magnet.
मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, जो भी आपकी मैग्नेटिक फोर्स जो भी बन रही है वो है। अच्छा, नाउ अब जरा ये देखो कि you can calculate the magnetic force using what? You can calculate it using BIL. Now बड़े मजे की बात इधर आती है, देखो वेट इज एक्टिंग डाउनवर्ड्स। देखो जब करंट नहीं खोला हुआ था तब सिर्फ वेट एक्ट कर रहा था, ठीक है, वो वेट क्या बता रहा था, वो आपको बता रहा था नेट फोर्स बता रहा था, वो एग्जैक्टली नेट फोर्स के बराबर आता, ठीक है। लेकिन जब आपने करंट इसमें ऑन किया, ठीक है, you also know this length, जब आपने इसमें करंट ऑन किया तो आपके पास एक मैग्नेटिक फोर्स आना शुरू हो गई, जिसकी वजह से ये नेट फोर्स कम हो गई, ठीक है। अच्छा, ऑब्वियसली ये ग्राम्स में है, इसको वेट में कन्वर्ट करके, मतलब इसको, अ, इसके प्रॉपर उसमें कन्वर्ट करके, फोर्स में कन्वर्ट करके ये नेट फोर्स बन जाएगी। इधर ये आपको पता है, you know this through the scale, आपको वेट भी पता है क्योंकि आपने करंट खोलने से पहले यू मेजर्ड द वेट, आपको जो मिल रहा था वो वेट था, ठीक है। तो जब ये दोनों चीजें पता है तो you can calculate this thing out, आपको इससे, अ, मैग्नेटिक फोर्स मिल जाएगी जो इस वायर में लग रही है, जो ये एफ इस पे लग रही है, ठीक है। जब आपको ये पता चल गई है तो ये आप उठा के कहां डालोगे, आप उठा के डालोगे यहां पे। Now you know the length in this, current आपको दिया जा रहा है थ्रू दी एमीटर, वो आप इधर डालोगे, ये आपने दोनों चीजें इधर डाली, ये भी चीज आपको पता चल गई तो आपने ये भी डाल दी, और आपको फिर क्या मिल जाएगा, आपको अपनी मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ बी मिल जाएगी। ये रियोस्टेट किस काम का है? रियोस्टेट इस काम का है कि क्योंकि हमें, अ, एक तो ये हो गई ना कि हमने एक रीडिंग ले ली, you can vary the current, आप अगर इसकी रेजिस्टेंस बढ़ाओगे करंट वेरी करेगा, right, the current through the circuit will change, I change करेगा, व्हेन आई विल चेंज तो obviously the force due to the magnet will also change, जब force due to magnet will change तो इसका मतलब है नेट फोर्स भी चेंज होती हुई नजर आएगी। तो you can basically vary the current, get many net forces out, उसमें से वेट सब्ट्रैक्ट करके मैग्नेटिक फोर्स निकालोगे और फिर जो है वो इसमें दोबारा से डाल के you can basically plot many points. अगर ग्राफ बनाना हो तो वो इस काम के लिए काम आएगा, या एवरेज लेनी हो बहुत सारी चीजों की तो वो उस काम में काम आएगा रियोस्टेट, ठीक है। बहरहाल काफी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, नेट फोर्स होगी weight minus the magnetic force, ठीक है जी। आपको नेट फोर्स इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस से पता चल रही है, <clears throat> ठीक है, आपको नेट फोर्स इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस से पता चल रही है और आपको वेट जो है वो आपको पहले से नोन है, ठीक है जी। You know that you can work out the magnetic force, magnetic force निकाल दी, आपको करंट भी पता चल गया क्योंकि आप एमीटर इस्तेमाल कर रहे हो, आपको लेंथ आपने पहले से मेजर करी हुई है। जब ये दोनों चीजें पता है तो आप जो है वो बी कैलकुलेट कर सकते हो जो इस मैग्नेट का होगा, and you can take more and more current की values, uh, by changing the current in the wire. ये Current Balance है, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड को अगर मेजर करना हो उसकी मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ क्या होगी, you use this method. So let's look at a question जल्दी से ऑन दिस। क्या बोल रहे हैं, a horseshoe magnet is placed on a top pan balance. Top pan balance क्या होता है, वो भी मास ही मेजर करता है, ठीक है। अच्छा, a rigid copper wire is fixed between the poles of the magnet as illustrated in figure 8.1, ठीक है। इस दफा देखो, इस दफा ये सस्पेंडेड है और मास जिसका मेजर हो रहा है, मास मेजर हो रहा है इस परमानेंट मैग्नेट का, मास जो है वो परमानेंट मैग्नेट का मेजर हो रहा है।
ठीक है। अच्छा, the wire is clamp, clamped at ends A and B. When a direct current is switched on in the wire, the reading on the balance is seen to decrease. State explain the direction of the force acting on the wire. अच्छा, नाउ ये बोलते हैं कि जब आपने जो है आ, ये रखा हुआ था, ठीक है, and you had this system setup, अब आपने क्या किया, आपने करंट स्विच ऑन किया है, करंट की डायरेक्शन नहीं बताई, ठीक है, they have not told you the current की डायरेक्शन। लेकिन जब आपने स्विच ऑन किया तो आपको मिला कि जो रीडिंग जो थी वो बैलेंस पे डिक्रीज करी है, राइट। जो बैलेंस जो रीडिंग दे रहा था, जो इसके वेट की रीडिंग दे रहा था, वो डिक्रीज करिए, वट एवर दी वेट की रीडिंग थी इधर, वो डिक्रीज करिए। अच्छा, तो वो आपसे ये पूछ रहे हैं कि आप हमें ये बताएँ कि जो फोर्स है वायर पे वो कैसी होगी, वो उसका डायरेक्शन क्या होगा, will it be upwards और विल बी डाउनवर्ड्स। अच्छा, बेसिकली देखो, दी रीडिंग करंट की डायरेक्शन नहीं बताई हुई, आज यही हमें इंफॉर्मेशन बताई है, देयर इज नो करंट की डायरेक्शन, करंट की डायरेक्शन नहीं बताई हुई है, and you north to south आपको पता है वैसे ही फील्ड्स पॉइंट अप करती है, राइट। अच्छा, नाउ अब इसमें देखो लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल लगाने से पहले ही आपको कुछ और अपनी लॉजिक इस्तेमाल करनी। लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि देखो अगर ये मैग्नेट जो है वो इस पे पड़ा हुआ था बैलेंस पे, if the magnet was on the balance, सही है, सो इसका मतलब है ये जो बैलेंस था वो मैग्नेट का वेट मेजर कर रहा था। अब अगर रीडिंग डिक्रीज करी है बैलेंस पे तो इसका मतलब क्या हुआ कि पहले तो इसका वेट एक्ट कर रहा था सिर्फ, लेकिन अब इसके ऊपर एक फोर्स एक्ट करना शुरू कर गई है upwards. Do you all agree? There is a force due to the magnet, magnetic force एक डेवलप हो रही है जब इसमें से करंट भेजा, उसकी वजह से क्या हो रहा है, मैग्नेट पे फोर्स लगती है अपवर्ड्स, जिसकी वजह से जो पहले उसका वेट जो आ रहा था उसमें से ये एफ माइनस होके अब यहाँ पे दिख रहा है ऑन द डिस्प्ले, राइट। अब न्यूटन्स थर्ड लॉ अगर लगाओगे तो न्यूटन्स थर्ड लॉ बोलता है भाई अगर वायर जो है वो मैग्नेट को एफ से ऊपर खींच रहा है, सो मैग्नेट जो है वो वायर को किस चीज से नीचे खींच रहा होगा, मैग्नेट जो है वो वायर को भी एफ से नीचे खींच रहा होगा। So the direction of the force on the wire will be downwards, ठीक है, विदाउट यूजिंग दी करंट या वगैरह, हमें करंट नहीं दिया हुआ था, ठीक है। So I am going to write this, the magnetic force on the magnet must be upwards, right, as the reading decreased. So अगर reading decrease करी तो force on the magnet must be upwards. Using Newton's third law, the force on the wire Must be equal but downwards, right? Must be equal but downwards. अच्छा जी, फिर उसके बाद क्या है, आपसे पूछते हैं करंट इन द वायर बता दें। तो अब हम लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल निकाल लेते, लगा लेते हैं, क्योंकि I know the force, I know the magnetic field strength, so can you guys tell me the direction of the current, वो क्या होगी? So you now use left hand Fleming rule, सब कुछ अलाइन करो। Very good. So everyone is correct. Shahzeb, you have given me the wrong answer. Make sure you're using your left hand, not your right hand. The current is like this. ठीक है, I is like this. सही है जी। और आई एम वेरी हैप्पी, अक्सर बच्चों को क्लियर है। बेसिकली, uh, समझो कि मैं यहाँ से देख रहा हूँ, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ से देख रहा हूँ तो फोर्स नीचे है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ यू है, ठीक है, magnetic field strength north to south U है, फोर्स जो है वो आपकी नीचे है, तो आपकी जो करंट है that should be like from B to A, ठीक है जी, बी से ए जा रहा है, so the current is from B to A, ठीक है जी, so the current is B to A, current is B to A. और क्यों बताया, कैसे बताया, उसका रीजन आप लिख सकते हो, लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल मैंने आपको पहले बताया था, as indicated by left hand Fleming's rule. अच्छा जी, नाउ, uh, ये भी हमारी डिस्कशन कंप्लीट होती है।